चलिए दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं चने का साग। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और इसका स्वाद है बहुत ही गजब का आता है। एक बार मेरे इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो चने के साग बनाने के लिए हमें चाहिए ये चने का साग। उसके लिए हम आ गए हैं छत पर, क्योंकि मैंने कई सारी सब्ज़ियाँ छत पे उगाई हुई हैं। तो चने का साग कट कर लेते हैं, साथ ही साथ ये कसूरी मेथी है, जो कि अभी छोटी है लेकिन साग बन जाएगा, और पालक, और ये थोड़ी सी धनिया भी ले चलेंगे। तो सभी चीज़ों को हम कट कर लेते हैं। ये देखिए, सारी चीज़ों को मैंने ले लिया है। तो चने का साग है वो ज़्यादा क्वांटिटी में है और जो कसूरी मेथी और पालक है वो थोड़ी कम क्वांटिटी में ली है। और लेके आई हूँ नीचे। अब इसे किचन में अच्छे से मैं दो से तीन बार साफ़ करूँगी। काफ़ी सारे पानी में इसे अच्छे से धोएँगे क्योंकि इसमें काफ़ी सारी मिट्टी है दोस्तों, और मिट्टी निकालना बहुत ही ज़रूरी है। साग बहुत ही बढ़िया बनेगा। इस तरह से दो से तीन बार मैंने धुल लिया है और इसे निचुड़ जाने देते हैं। उसके बाद इसे कट करके बॉईल कर लेंगे। तो इसमें कोई अलग से मसाले अभी नहीं डालेंगे, सिर्फ बॉईल करना है। तो ये देखिए, मैंने इसे बॉईल कर लिया था, दो सीटी लगाई थी और ये काफ़ी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो पानी बस थोड़ा सा डाला था, हाफ कटोरी, इससे ज़्यादा पानी की अभी हमें ज़रूरत नहीं थी बॉईल करते हुए। और नमक वगैरह यानी मैंने कोई मसाले इसमें नहीं डाले थे और दो सीटी लगा के इस तरह से बॉईल कर लिया है। अब क्या करेंगे, छाछ ले लेते हैं दोस्तों। और प्रेशर कुकर को मैंने फिर से फ्लेम पे ही रख दिया है और यहाँ मैंने एक से डेढ़ गिलास ये छाछ ली है। छाछ हल्की सी खट्टी है यानी मट्ठा है। आप चाहें तो दही अच्छे से फेंट के और उसे भी यूज़ कर सकते हैं। हल्का सा खट्टा होगा तो बहुत बढ़िया लगेगा। अब दो चम्मच इसमें हम बेसन डाल देते हैं। बेसन की जगह पे आप बाजरा का आटा या मक्के का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। और अब ये देखिए, जो साग है दोबारा से मैंने रख दिया था जो प्रेशर कुकर, और ये अभी भी बॉयल हो रहा है। तो बस इस तरह से दो एक बार चला दिया और उसके बाद मैंने जो बेसन और उसका मट्ठा का घोल बनाया था वो इसमें ऐड कर देते हैं। इस तरह से जो हम इसे डालते हैं ना दोस्तों, इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। एक बार इस तरह से बना कर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया। हमारे यहाँ यही इसी तरह से बनाया जाता है और ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये देखिए, कुछ इस तरह से ये जो उबलने लगेगा तो काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। धीरे धीरे से इसे पकने देते हैं। यहाँ पे हम लहसुन छील लेंगे। तो दोस्तों, कुछ रेसिपी ऐसी होती हैं जिसमें लहसुन का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है, तो उनमें से ये साग भी है। तो साग में काफ़ी सारा लहसुन जाता है और इसका फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है।
तो ये देखिए, मैं इसे छील लेती हूँ। काफ़ी सारा मैंने लहसुन छीला है, जो कि बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसके साथ आप एक चॉपर लेंगे और चॉपर में हम इसे बारीक कर लेते हैं। आप चाहें तो चाकू से भी इसे बारीक कट कर सकते हैं और हरी मिर्च, अदरक तो चॉपर में कर लेंगे तो काम आसान हो जाएगा, इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ। तो सारी चीज़ें आसानी से इसमें कट हो जाएँगी और बारीक चाहिए तो इस तरह से हम इसे बारीक कट कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हो गया, बस इसे हमें ऐसे ही चाहिए और इन चीज़ों को निकाल लेते हैं। अब चलते हैं, जो हमारा साग है वो भी अच्छे से उबल चुका है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से पक गया है और कलर भी चेंज हो गया है। धीरे धीरे से मैंने इसे पकाया है तो बहुत ही बढ़िया लगता है इस तरह से बनाइएगा। और दो से तीन बार मैंने इसे चला भी दिया था बीच बीच में, जिससे ये लगे ना तो धीरे धीरे बनता है, तली में चिपक जाता है। तो ध्यान रहें, इसे चलाते रहें। और अब इसमें मसाला डाल देते हैं तो एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही साथ लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, हाफ़ छोटी चम्मच और टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे। तो बस मसाले डालने के बाद बस थोड़ी देर हम इसे और पकाएँगे और साग हमारा रेडी हो जाएगा बनके। तो जब तक वो बन रहा है तब तक इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं, जिससे इस साग में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो अब इसमें हम एक छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं और दो से तीन पिंच इसमें हींग डालेंगे और साथ ही साथ ये सूखी लाल मिर्च। इस तरह से लगाइएगा तड़का तो बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आएगा। और बस अब जब ये सारी चीज़ें तड़क जाए तो हमने जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कट करा था वो इसमें ऐड कर देते हैं। तो इसका जो फ्लेवर है लहसुन का बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसे सुनहरा होने तक भूनें, अच्छी सी खुशबू आने लगे जब तक। सारा तड़का हम साग में डाल देते हैं और अच्छे से मिला देंगे और फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो बस थोड़ी देर में ही इसे ढक के ऐसे ही छोड़ देंगे। बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आएगा लहसुन का, जो हमने तड़का लगाया था ना, मज़ेदार सा साग बन के तैयार है। तो एक बार इस तरह से बनाइएगा, बहुत ही पसंद करेंगे। आप इस साग को बाजरे की रोटी, मक्के की रोटी या फिर पराठी या सिंपल रोटी के भी साथ आप इसे एंजॉय कीजिएगा। सर्दी है और इस साग बहुत ही बढ़िया लगता है। तो एक बार इस तरह से बनाइएगा चने का साग जो बहुत ही मज़ेदार है। इस तरह से दही डाल के आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही पसंद आएगा। अगर पसंद आए आज की मेरी ये रेसिपी चने के साग की तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको कैसी लगी। सभी के यहाँ अलग अलग तरीके से चने का, सरसों का और पालक, मेथी, इन सभी का साग बनता है। चने का साग आप किस तरह से बनाते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको ये रेसिपी अगर पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और शेयर फैमिली और दोस्तों में ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए अगर आपने Durga the life को ज्वाइन नहीं किया तो वो भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर से मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ जो कि बहुत ही मज़ेदार और झटपट बनने वाली होगी, हेल्दी होगी और टेस्टी होगी।